वहीं मुख्यमंत्री BhupeshBaghel ने शनिवार को अपने निवास कार्यालय में मंत्री परिषद के सदस्यों के साथ प्रदेश में कोरोना टीकाकरण और कोविड 19 संक्रमण पर नियंत्रण के लिए की गई व्यवस्था की समीक्षा की। उन्होंने बढ़ते कोरोना संक्रमण को रोकने के लिए बचाव के सभी उपायों और दिशा निर्देशों का कड़ाई से पालन सुनिश्चित करने के निर्देश दिए। उन्होंने सभी जगह मास्क के उपयोग और शारीरिक दूरी के नियमों का कड़ाई से पालन करवाने को कहा। मंत्री परिषद के इस उच्च स्तरीय बैठक में स्वास्थ्य मंत्री टीएस सिंहदेव और खाद्य मंत्री अमरजीत भगत वीडियो कॉन्फ्रेंस से जुड़े। वहीं गृह मंत्री ताम्रध्वज साहू और कृषि मंत्री रविंद्र चौबे समेत अन्य मंत्री और नेता मुख्यमंत्री निवास में बैठक में शामिल हुए, जिसमें उन्होंने मुख्यमंत्री के साथ कोरोना के बढ़ते मामलों को लेकर मंथन किया।
कोरोना गाइडलाइन किस तरीके से और छत्तीसगढ़ में बनना चाहिए, इस पे काफ़ी विचार विमर्श हुआ है। दो प्रमुख, दो तीन प्रमुख बातें आज निर्देश जारी हुए हैं। आंगनबाड़ी से लेकर स्कूल, कॉलेज, कोई भी जो थोड़ा भी अगर खुल रहे हैं तब कहीं संचालित नहीं होगा, बंद किए जाएंगे। कहीं भी अगर क्लासेस आवश्यक हुआ तो ऑनलाइन ही किया जाएगा। एग्जामिनेशन भी ऑनलाइन करने के बारे में ही विचार हुआ है। और कोरोना गाइडलाइन के होली के संदर्भ और संक्रमण के बढ़ते हुए प्रभाव को देखते हुए माननीय मुख्यमंत्री जी ने चीफ सेक्रेटरी की अध्यक्षता में अफसरानों की एक बैठक करके, क्योंकि विभिन्न जिलों से ये कोरोना के जो संक्रमण का जो प्रतिशत बढ़ने वाला प्रतिशत है उसको मंगा करके समीक्षा करने की बात कही है, ताकि होली के पहले इस संदर्भ में।
देश दुनिया की खबरों के लिए ANB News को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।